हेलो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy channel पर। देखिए दोस्तों, यूपी टेट की परीक्षा का notification कब तक आएगा, तो ये मान के चलेगा कि ये आपका मार्च एंड तक जो है आपका notification आ जाएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपने सी टेट की परीक्षा नहीं दी है तो आप यूपी टेट की तैयारी में लग जाएगा। अगर आपने सी टेट की परीक्षा दी है और आपका क्वालिफाई हो गया है तो डायरेक्ट आप जो है सुपर टेट का जो सिलेबस है उस पर फोकस करिएगा। आगे जो प्राइमरी भर्ती आएगी उसमें केवल वही अप्लाई कर पाएगा जिनका प्राइमरी टेट या सी टेट जो है आपका क्वालिफाई होगा। और देखिएगा, ये सूचना आप सभी ने भी देख ली होगी कि आपका UP TET 2023 की जो अधिसूचना है वो जल्द जारी हो जाएगी। कुछ आंकड़े दिए इसकी, आपका इक्कीस लाख पैंसठ हज़ार एक सौ उनासी जो है कैंडिडेट ने जो है आपकी परीक्षा दी थी पिछले वर्ष। इसमें आप अपना देखिएगा यूपी टेट का जो सिलेबस है वो देख लीजिएगा, क्योंकि आपका जो सी टेट की परीक्षा है वो आपकी एक समझ बेस है, लेकिन यूपी टेट की परीक्षा जो है आपकी एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रत्येक सब्जेक्ट में आपका साइकोलॉजी हो, आपका ईवीएस हो या आपका हिंदी हो, उसमें ग्रामर पूछा जाता है। ये न्यूज़ जो है आज, आज की है, तो यहाँ पे आप इसमें देख सकते हैं कि आपका टीटी प्रमाण पत्र लेने नहीं आए इकतालीस हज़ार अभ्यर्थी, ये आपका प्रयागराज का है। और यहाँ पे आप इसमें देख सकते हैं, देखिएगा कोर्ट केस के कारण भी जो है आपके यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस के जो है सर्टिफिकेट आपके नहीं मिल पाए। इसमें बीएड और बीटीसी विवाद के कारण जो है अभी तक ये आपके प्रमाण पत्र जो है आपके जारी नहीं किए गए। इसमें इसके लिए जो है आपका डीएलएड के अभ्यर्थियों ने राजस्थान हाईकोर्ट के फैसले को आधार बनाते हुए जो है आपका इलाहाबाद हाईकोर्ट में जो है याचिका दायर की थी और इसी वजह से जो है आपका यह मामला जो है कोर्ट में विचाराधीन होने के कारण प्रमाण पत्र अभी तक जो है नहीं बांटे गए। लेकिन इसके अंदर होगा कुछ नहीं, लास्ट में क्या होगा, दोनों को वैलिड कर दिया जाएगा, क्योंकि आपका देखिए केवीएस वगैरह में क्या है, केवीएस को भी आपका प्राइमरी के अंदर बीएड को शामिल किया गया इसमें। और आगे यहाँ पे आप इसमें देख सकते हैं, देखिएगा यहाँ पे जो है ढाई साल में शिक्षकों के इक्यावन हज़ार एक सौ बारह जो पद है आपके रिक्त है। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में पिछले ढाई सालों से जो है आपका सहायक अध्यापकों के रिक्त पदों की संख्या में भी जो है आपकी वृद्धि नहीं हुई है। लेकिन देखिएगा इक्यावन हज़ार एक सौ बारह की चर्चा जो है काफ़ी बार हो चुकी है कि इतने जो पद है आपके वो खाली। आप ये देखिएगा कि इससे पहले जो आपकी भर्ती हुई थी उनहत्तर हज़ार, उनहत्तर हज़ार से पहले जो भर्ती हुई थी आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती हुई थी, उसमें से जो है आपके तेईस हज़ार जो है आपके पद उसमें खाली रह गए थे। ये पद जो है अभी तक नहीं भरे गए हैं और साथ ही साथ पिछले चार सालों से कोई भर्ती नहीं है, यानी कि आठ से दस हज़ार जो रिटायरमेंट होते हैं प्रत्येक साल होते हैं। तो ये मान के चलेगा कि आपका पचपन से साठ हज़ार जो पद है आपके वो खाली है। लेकिन होगा क्या देखना आप जो है चुनाव से पहले अचानक ये जो है आपके पद खाली हो जाएंगे, भर्ती भी आएगी बिल्कुल। लेकिन इसके लिए आप जो है अच्छे से तैयारी करते रहिएगा, अपने जो सिलेबस है उस पर फोकस करिए, ना कि ये जो इधर उधर की जो चर्चा है इस पे उस पर ध्यान मत दीजिएगा कि आपका बीएड बाहर होगा बीएड अंदर होगा, सबके सब वैलिड होके देख लेना आप इसमें।